हेलो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो में देख सकते हो मेरे पास एक हंड्रेड वाट का बल्ब है जिसे हम होल्डर में लगाए हैं और ये दोनों लाइव और न्यूट्रल वायर है। इसे हम कनेक्शन कर रहे हैं अपने हाथों से, जबकि इसमें करंट का फ्लो हो रहा है, उसके बावजूद ये हमें electric shock नहीं लग रहा है। इस दोनों वायर को भी जब हम टच करते हैं तो हमें electric shock नहीं लगता है। अब हम इस दोनों वायर को आपस में जोड़ देते हैं। जब हम इसे जोड़ते हैं उसके बाद भी हमें electric shock नहीं लग रहा है। ये वीडियो आप कहीं कहीं पे देखे होंगे और आप कहीं पे अपने घर पे भी देखे होंगे, कोई कनेक्शन करने आता है तो वो अपने हाथों से जोड़ देता है लेकिन उसे electric shock नहीं लगता है। तो इस वीडियो में आपको सारा चीज़ बताऊंगा कि कौन से कंडीशन में हमें electric shock लगता है और कौन सी कंडीशन में हमें electric shock नहीं लग सकता है। आज की वीडियो में मैं आपका सारा कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूंगा। उसके बाद आप अपने हाथों से खुद से live wire को टच कर सकते हो, लेकिन आपको electric shock नहीं लगेगा। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहले आप देखो यहाँ पे मेरे पास एक मल्टीमीटर है और एक बल्ब है जिसे मैंने होल्डर में लगा कर रखा है, हंड्रेड वाट का बल्ब। मल्टीमीटर को ऑन करके सबसे पहले मैं आप सभी को इसका वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ, इसमें एसी वोल्टेज है या फिर डीसी वोल्टेज है और कितना वोल्ट है। घर में जो सप्लाई आता है वही वोल्टेज है। हम इसे एसी के रेंज पे डाल दिए वोल्टेज पे। यहाँ पे अभी जो है नीचे में आपको वोल्टेज दिखाएगा, ये एसी पे है अभी, और ऊपर में फ्रीक्वेंसी दिखाएगा यहाँ पे। और घर में जो सप्लाई आता है वही उसी में से हम इस दोनों वायर को लाए हैं। चलिए मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ। अभी आप देख सकते हो टू फिफ्टी वोल्ट है। अभी मैं अपने घर पे नहीं कहीं प्लांट पे हूँ, तो यहाँ पे अभी वोल्टेज थोड़ा सा ज़्यादा है। नॉर्मली जो वोल्टेज है two thirty volt, two twenty, two thirty volt के आसपास रहता है, लेकिन यहाँ पे टू फोर्टी वोल्ट है जैसा कि आप देख रहे हो। अब हम इस मल्टीमीटर को हटाते हैं यहाँ पे, और फ्रीक्वेंसी भी आप देखे हो फिफ्टी हर्ट्ज के आसपास आ रहा है, क्योंकि फ्रीक्वेंसी फिफ्टी ही रहता है। अब हम इस मल्टीमीटर को हटाते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको इस मल्टीमीटर के द्वारा आपको कौन सा live wire है, कौन सा न्यूट्रल वायर है, वो मैं आपको टेस्ट करके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो ये जो रेड कलर का वायर है वो live wire है, क्योंकि ये मल्टीमीटर शो कर रहा है। अब हम इसी, इसी को जब हम ब्लैक वायर में टच करते हैं तो ये live wire शो नहीं कर रहा है। इसका मतलब जो रेड कलर का वायर है इसमें लाइव आया हुआ है, ये live wire है। चलिए अब मैं आपको सारा चीज़ बताऊंगा कि कौन से कंडीशन में हमें electric shock नहीं लगता है और कौन से कंडीशन में हमें electric shock लगता है। लेकिन उससे पहले हम इस, इस होल्डर में जो बल्ब लगा हुआ है उसे मैं आपको इसमें लगा के दिखा दे रहा हूँ एक बार। तो ये मेरा live wire है, लाल कलर का वायर। आप कोई भी वायर को किसी में जोड़ सकते हो। जब हम इसे टच करते हैं तो आप देख सकते हो हमें electric shock नहीं लग रहा है। और ये जो दूसरा है ब्लैक वायर, इसे भी जब हम टच करते हैं तो हमें electric shock नहीं लग रहा है। आपने अब यहाँ पे कुछ गेस किया, मैंने क्या किया, एट ए सिंगल टाइम मैंने एक सिंगल ही वायर को टच किया। ये पहला कॉन्सेप्ट है। आप जब भी live wire को टच कर रहे हो उसमें यदि करंट का फ्लो हो रहा है तो एक सिंगल टाइम में आप एक सिंगल ही वायर को टच करना है। तो इसे हम जोड़ दिए अभी ब्लैक वायर को। आप किसी भी वायर को किसी में कनेक्ट कर सकते हो। और जब हम दूसरा वायर जब हम जोड़ रहे हैं, आप देख सकते हो ये हंड्रेड वाट का बल्ब जल रहा है। अब हम इसे जोड़ते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको टच करके दिखा दे रहा हूँ। इसमें भी हमें शॉक नहीं लग रहा है, इसमें भी हमें शॉक नहीं लग रहा है। अब हम इस दोनों वायर को जोड़ते हैं।
जब हम इस दोनों वायर को जोड़ते हैं तो ये बल्ब जलना शुरू हो जा रहा है। अभी आपने कुछ गेस किया, जब मैंने यहाँ पे भी जब वायर को टच किया तो एट ए सिंगल टाइम एक वायर को टच किया, और जब भी मैं इसमें जोड़ रहा था सबसे पहले मैंने इसका बल्ब के दोनों वायर को आपस में जोड़ दिया, मतलब कि जब बल्ब जलना शुरू हो गया उसके बाद मैंने इस वायर को टच किया। मतलब कि अपना जो बॉडी है इसके बीच में सीरीज में नहीं होना चाहिए कभी भी। पहले मैंने पहले मैंने सिंगल वायर को जोड़ दिया, ब्लैक वायर को, उसके बाद मैंने रेड वायर को जोड़ा। रेड वायर को जो मैंने अपने हाथों से नहीं टच किया, पहले दोनों वायर को आपस में टच कर दिया और टच करने के बाद मैंने वायर को ट्विस्ट किया है। पहला कॉन्सेप्ट ये है कि एट ए सिंगल टाइम आप एक सिंगल ही वायर को टच करो। और आप देख सकते हो अभी हम जूता जूता पहने हुए हैं, यानी कि ग्राउंड से इंसुलेटेड है, ग्राउंड में टच नहीं है। तो जब भी आप लाइव वायर पे काम करो तो आपको ज़मीन में टच नहीं होना चाहिए, आप दीवार में नहीं टच करो, किसी आदमी को नहीं टच करो, आपको कुछ नहीं टच करना है, यानी कि पूरे ग्राउंड से इंसुलेटेड होना चाहिए। कोई भी आदमी आपके बगल में खड़ा है उसको भी नहीं टच करना है, आपके बगल में दीवार है या फिर कुछ भी है, रस्सी है, कुछ भी है, तो उसे आपको टच नहीं करना है। यदि आप इसका रियल कॉन्सेप्ट समझ लोगे तो आपको कभी electric shock नहीं लगेगा और आप बड़े आसानी से किसी भी वायर को कनेक्शन कर सकते हो। तो पावर का क्या होता है, इसमें जो पावर फ्लो हो रहा है, यानी कि इसमें जो सप्लाई आया हुआ है 220 वोल्ट आया हुआ है, यानी कि हायर वोल्ट है, और ग्राउंड जीरो वोल्ट होता है। तो यदि हम एक हाथ से इस 220 वोल्ट को टच किए और दूसरे हाथ से यदि हम ग्राउंड को टच किए या फिर किसी आदमी को टच किए या फिर दीवार को टच किए तो वो जीरो वोल्ट है, तो हमारे बॉडी के थ्रू वो फ्लो होगा, यानी कि हम उसके सीरीज में हैं और 220 वोल्ट को हम टच किए हुए एक हाथ से और दूसरे हाथ से ग्राउंड को टच किए हुए हैं, तो यानी कि 220 वोल्ट हमारे एक हाथ से फ्लो होगा और दूसरे हाथ ग्राउंड पे जाके मिलेगा, यानी कि हमारे बॉडी से करंट का फ्लो हो रहा है तो हमें electric shock लगेगा। तो आपको क्या करना है, यदि आप कभी भी लाइव वायर को टच कर रहे हो तो आपको ग्राउंड को नहीं छूना है या, या, या फिर इससे कम वोल्टेज, वोल्टेज को नहीं, नहीं छूना है। इसमें 250 वोल्ट है अभी, यदि आप इससे कम वोल्टेज को टच कर रहे हो दूसरे हाथ से 240 वोल्ट भी टच कर रहे हो तो हायर वोल्ट से लोअर वोल्ट को और करंट का फ्लो होगा और आपको फिर से electric shock लगेगा। अभी देख सकते हो अभी ये बल्ब बूता था और मेरा हाथ इसमें टच था दोनों वायर में, तो हमें अभी electric shock लगा। आपको एट ए सिंगल टाइम एक ही वायर को टच करना है। यदि आप दोनों वायर को टच कर रहे हो तो वो जो दूसरा वायर है, ब्लैक वायर है, उसमें जीरो, जीरो वोल्ट है और इसमें 250 वोल्ट है, तो आपके बॉडी के थ्रू आपका करंट का फ्लो होगा और आपको electric shock लगेगा। तो इस तरीका से लाइव में काम करने के समय आपको ये बात का ध्यान रखना है, एट ए सिंगल टाइम एक ही वायर को कनेक्शन करना है। जब आप दूसरे वायर को, एक वायर को जोड़ दिए हो, दूसरे वायर को जोड़ रहे हो तो पहले उसका बल्ब जला दो, यानी कि आपस में वायर को टच कर दो, उसके बाद हाथ से उसे टच करो और आपको ग्राउंड से टच नहीं होना होना है, इंसुलेटेड आपको रहना है ग्राउंड से हमेशा। आप देखते होंगे कभी कभी ट्रांसमिशन लाइन पे पक्षी बैठा हुआ था, ट्रांसमिशन लाइन में 4 लाख वोल्ट रहता है, छियासठ हज़ार वोल्ट रहता है, तैंतीस हज़ार वोल्ट रहता है, लेकिन उसे electric shock नहीं लगता है। और गाँव घर में आप देखे होंगे बंदर को केबल पकड़ के चलते रहता है, और कभी कभी आप देखते होंगे कि बंदर मर गया या फिर पक्षी मर गया, तो उसमें क्या होता है वो एक वायर पर बैठा रहता है और दूसरा वायर को जब पंख फैलाता है तो दूसरा वायर में टच हो जाता है, या फिर बंदर दूसरे वायर को भी टच कर जाता है, इसके कारण आप उसको electric shock लगता है। दो वायर को टच करने के कारण एक वायर से उसके बॉडी के थ्रू करंट फ्लो होता है, दूसरे वायर में चला जाता है, जिसके कारण उसे electric shock लगता है। हाय फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ कि आपको सारी बातें समझ में आई होगी। यदि आपको आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ और भी यदि आपको कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। धन्यवाद।